हेलो प्यारे बच्चों, आज हम थ्री डी शेप्स यानी त्रिविमीय आकृतियों की सीरीज़ में करेंगे शंकु, जिसे आप इंग्लिश में कहते हो कोन। ये आप जो आकृति देख रहे हैं, इसको कहते हैं शंकु। इसमें एक कर्व्ड सरफेस होता है, यानी फेस, एक सर्कल सरफेस होता है। चलो आगे इसके बारे में और जान लेते हैं। शंकु एक त्रिविमीय ठोस आकृति है। Cone is a three D solid shape. शंकु में एक शीर्ष होता है। Cone has one vertices. शंकु में एक वृत्तीय और एक वक्र पृष्ठ या फलक होते हैं। Cone has one circle and one curved face और सरफेस। शंकु में कोई कोर नहीं होते। Cone has no edges. इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। बर्थडे कैप, जिसे बर्थडे कैप यानी जब बच्चों का बर्थडे होता है तो कैप लगा के केक काटते हैं ना। आइसक्रीम कोन, कोन में लेके जो आइसक्रीम खाते हैं वो वाला कोन। बच्चों, इस शेप के बारे में अच्छे से समझने के लिए आपको वीडियो एंड तक ज़रूर देखनी है। आप एंड तक देखेंगे तो अच्छी तरह समझ आ जाएगा, वो भी आसानी से। देखो बच्चों, कितनी सुंदर सी कैप है। आप शेप देख पा रहे हो कैसी है? इसको कहते हैं शंकु यानी कोन, बर्थडे कैप। अब इसको समझ लेते हैं। इसमें लिखा है कर्व्ड सरफेस और फेस। देखो, कर्व्ड मतलब ये ये पार्ट कर्व्ड सरफेस और उसके बाद सर्कल सरफेस। सर्कल क्या है? ये वाला, नीचे वाला बेस जो होता है। शंकु में एक शीर्ष होता है, शीर्ष ये। Cone has one circle and one curve face और सरफेस, ये आपको मैंने बता दिया। शंकु में कोई कोर नहीं होते, इसमें कोई भी कोर यानी एजेस नहीं है, सिर्फ कर्व्ड सरफेस है या फ्लैट सरफेस है। एग्जाम्पल में आपको बर्थडे कैप बोला था, ये क्या है? बर्थडे कैप। अगर मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छे से समझ आ गया हो तो please like, share and subscribe कर देना। Thank you, bye.